कोई अपने घर वापस लौट रहा था तो कोई नौकरी पर जा रहा था, तो कोई अपनी ही शादी के लिए अपने घर वापस लौट रहा था, तो कोई हॉस्पिटल जा रहा था, लेकिन अफसोस कोई कहीं ना पहुंच पाया। odisha के बालासोर में बहनागा बाजार स्टेशन पर सिर्फ चार मिनट के भीतर तीन ट्रेनों की भीषण टक्कर हुई। आइए आपको बताते हैं ये पूरा हादसा कैसे हुआ और इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद अंदाजा लगाइएगा कि ये कोई गड़बड़ी थी या कोई साजिश थी। odisha में शुक्रवार को हुई ट्रेन दुर्घटना में कुछ सेकंड इधर-उधर होने से हालात काफी बदल सकते थे। दो यात्री ट्रेनों और एक मालगाड़ी की टक्कर में लगभग तीन सौ लोग मारे गए। सिर्फ चार मिनट के भीतर ही सब कुछ तबाह हो गया। शुक्रवार की शाम छह बजकर पचास मिनट पर शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस को बहनागा बाजार स्टेशन से गुजर जाना चाहिए था। इसके बाईं ओर लूप लाइन पर एक मालगाड़ी खड़ी रहती, लेकिन पटरियां बदलने वाले रूट रिले इंटरलॉकिंग सिस्टम में कुछ गड़बड़ी थी। नतीजा, कोरोमंडल एक्सप्रेस इंटरचेंज से दूसरे ट्रैक पर नहीं जा पाई। लूप लाइन पर खड़ी मालगाड़ी से एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड में जा टकराई। कोरोमंडल का एक कोच दाहिनी ओर गिरा और पटरी पर जिससे बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस गुजर रही थी, बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस को यहां से करीबन ढाई घंटे पहले ही निकल जाना चाहिए था, मगर वह लेट चल रही थी। अगर वह चंद सेकंड पहले ही निकल जाती तो कई जिंदगियां बच सकती थी। अगर कुछ सेकंड और लेट हो जाती तो मौत का आंकड़ा कई ज्यादा हो सकता था। आइए आपको बताते हैं उन चार मिनट में सब कुछ कैसे बर्बाद हो गया। सुनिए, छह बजकर बावन मिनट यानी कि शाम छह बजकर बावन मिनट पर शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से खंतापड़ा स्टेशन से गुजरती है। यह बहनागा बाजार स्टेशन से दस किलोमीटर दूर है।
छह बजकर चौवन मिनट यानी कि शाम छह बजकर चौवन मिनट, मात्र दो मिनट के बाद कोरोमंडल एक्सप्रेस के लिए चेन्नई जाने वाली मेन लाइन पर सिग्नल होना था। रेलवे कंट्रोल रूम में कंट्रोल पैनल ने कंफर्म किया और रेलवे की ज्वाइंट इंस्पेक्शन रिपोर्ट भी यही कहती है। मात्र एक मिनट बाद छह बजकर पचपन मिनट, शाम छह बजकर पचपन मिनट पर कंट्रोल सेंटर या कैबिन गार्ड के एक एंड से गड़बड़ी के चलते कोरोमंडल एक्सप्रेस हाई स्पीड में लूप लाइन पर घुसी और वहां खड़ी मालगाड़ी से टकरा गई। छह बजकर चौवन मिनट पर टक्कर के चलते कोरोमंडल एक्सप्रेस का इंजन मालगाड़ी के ऊपर जा गिरा। कोरोमंडल एक्सप्रेस के बाईस कोच बेपटरी हो गए, तीन कोच समानांतर में बनी लाइन पर जा गिरे। छह बजकर छप्पन मिनट पर बगल के ट्रैक पर दूसरी ओर से बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस गुजर रही थी। train के पिछले हिस्से से कोरोमंडल एक्सप्रेस के बेपटरी कोच जा टकराए।
अब ये जो चार मिनट के अंदर तीन ट्रेनों की इतनी भीषण टक्कर होने के बाद रेल मंत्री ने जो हादसे की वजह बताई वो भी आपको बता देते हैं। रेल मंत्री ने बताया, रेलवे सुरक्षा आयुक्त ने मामले की जांच की है, हादसे के कारण का पता चल गया है और इसके लिए जिम्मेदार लोगों की पहचान भी कर ली गई है। इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग में बदलाव के कारण यह दुर्घटना हुई है। फ्रेंड्स, अब आप ये कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये कोई दुर्घटना है या साजिश है। अश्विनी वैष्णव जो कि रेल मंत्री हैं, उनका कहना है कि ये इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग में बदलाव के कारण ये दुर्घटना हुई है। लेकिन इस दुर्घटना में जो तीन सौ से ज़्यादा लोग जिनकी जान गई है, उनके घर वालों के साथ मैं अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं और उनके परिजनों को इतने बड़े संकट से लड़ने की हिम्मत मिले। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।